तोई बीजेपी के वरिश निता राजिश दिख्षित ने दो टूक शब्दों में कहा कि गुजरात उनके लिए कहीं कोई चुनौती नहीं जनतांत्र टीवी के राजनितिक संपादर का खिलिश मिष्ट ने उनसे खास बाचित की है क्या कुछ कहा सुनी चुनौत आयोग ने गुजरात में चुनौत की खोशना कर दी है भारती जनता पार्टी की तमाम नेता हैं जो गुजरात के लिए कमर कसरें उसमें से एक है राजिश दिख्षित जी आपने हिमानचल का दोरा किया गुजरात एक बार हो के आये हैं आज एनाउंस हो गया है खोशनाइक के साथ है आज दीख रहे हैं आप G philanthrop ते रेफ्रंट टी तायरिस है भ फैर का साई ब्लै सब्डाय की तो नहीं चाहिवान जुस्रय जो गटाले में और दोके बार दोके में आ जाये गुझ्रात की जंता गुझ्रात की जंता बड़ी सरल राख चुखी सुखीट जंता है और मोधि ज्पी कियार करती है औहर बहुत इंदिय को दन्या急 जो पिछव 강 तूर्प द नहीं है। बहुत चैसी सीटें जहां पर भारती जंता पार्टी लगातार कम होती जा रही है, जीत हार का अंतर कम होता जा रहा है, तो और जिस तरह प्रधान बंती जी लगातार गुज़रात में समय दे रहे हैं, कहीं ने कहीं डरे तो जरूर है ना अब जब से गुज़रात की सरकार बनी थी 2016 में तब से मोदी जी कई बार जा चुके हैं और जाते रहते हैं, बराबर सारे मंतरी सारे निता जाते रहते हैं, ऐसी कोई वहां किसी भी सीट में अगर कुछ है तो उसकी विवेचना की जा रही है, उसमें कोई संकट की बात नहीं है कह मोरवी की घटना, जिसमें मारे गए सीधे तोर पर प्रशासन की जिम्मेदारी है, आपको लगता है ये एक चुनावी मुद्दा बन पाएगा? मोरवी की घटना कभी चुनावी मुद्दा नहीं बन सकता है, क्योंकि दख्ये घटना होती रहती है, हर जगे हो जाती है, कस्मात हो जाती है, उसके लिए किसी सरकार को दोसीद करना ठहराना ये ठीक नहीं है. ठीक है कुछ गलतियां हुई है कुछ गरबडियां हुई है जो लोकल लेवल पर निप्टाई जा रही है उनको छीट किया जा रहा है माधरणी मोदी जी अभी वहाँ होके भी आए वहाँ की सब काहाल चाल भी लिया है तो उसका चुनाव से कोई संबंद नहीं तेथर राजिस्दक्षित जो दोनों राजियों का दौरा कर रहे हैं लगाता और इनका साब तोर पर यही कहना है कि गुजरात भारती जिंता पार्टी के लिए कोई चलेंज नहीं है भले विपक्षे दावा करे कि प्रधान मंतिर नरेंद मोदी ने अपनी पूरी ताकत गु जन्तंतर टीवी दिल्ली